नमस्कार, RS Annapurna kitchen में आपका स्वागत है। आज हम sama chawal के पराठे बनाएंगे, जिसे हम bhagar भी कहते हैं। तो हमने 2 मीडियम साइज़ के आलू उबाल कर छील कर ग्रेट कर लिया है। अब इसमें डालेंगे 1 कटोरी sama chawal. इसे हमने धोकर अच्छी तरह सुखा लिया। उसके बाद मिक्सी जार में इसका पाउडर बना लिया है। आप चाहे तो इसे धूप में सुखाएं या फिर पंखे के नीचे रख के भी सुखा सकते हैं। 2 हरी मिर्च बारीक काट के ले लिया है। आधा इंच अदरक ग्रेट करके ले लिया है। अगर आप व्रत में अदरक नहीं खाते तो ना डालें। धनिया पत्ती डालेंगे, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। आप चाहे भुना जीरा पाउडर भी ले सकते हैं। और सेंधा नमक ले लिया है स्वाद अनुसार। 1 चम्मच मेल्ट किया हुआ घी डालेंगे। अगर आप व्रत में नॉर्मल नमक खाते हैं तो आप उसे डाल सकते हैं। पहले हम इसे हाथ से मिक्स करेंगे, जितनी ज़रूरत होगी उसके बाद हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। तो देखिए, इसे हमने सॉफ्ट डो तैयार कर लिया है। जिस तरह हम रोटी का आटा तैयार करके रखते हैं उससे हम थोड़ा सा सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। 10 मिनट के लिए हमने इसे सेट होने के लिए रख दिया था। तो देखिए, 10 मिनट बाद इसे हम हाथ से अच्छे से मसल लेंगे और थोड़ा चिकना कर लेंगे। अब हम इसकी लोइयाँ बनाएंगे। जितना बड़ा आपको Paratha बनाना है उसके हिसाब से आप लोइयाँ बनाएं। लोइयाँ एक साथ हम बना करके रख देते हैं और इसे ढक के रखेंगे। थोड़ा सा हमने sama chawal का आटा, सूखा आटा लगा लिया है। आप चाहें तो घी या तेल लगाकर भी Paratha बेल सकते हैं। तो हमने sama chawal का सूखा आटा लगाकर इसे धीरे धीरे बेलना है। ये रोटी की तरह चिकना नहीं होगा, इसका किनारा थोड़ा थोड़ा फटेगा, इसलिए हमें इसे आराम से बेलना है। हल्के हाथों से घुमाते हुए बेलेंगे। आप चाहे तो किसी टिफिन का ढक्कन इसके ऊपर रख के गोल रोटी काट के बना सकते हैं। तो देखिए, हमने इस तरह Paratha बेल लिया है। अब हम तवे पे थोड़ा सा तेल लगाएंगे या फिर घी लगाएंगे। इसके बाद में हम पराठे डाल देंगे। मीडियम फ्लेम पे पराठे सेकेंगे। जब ये नीचे से हल्का सा सिक जाए तब हम ऊपर में थोड़ा सा तेल और लगा लेंगे। आप चाहे तो घी लगा सकते हैं। और इसे पलट देते हैं। साइड में भी हम थोड़ा सा तेल डालेंगे और ऊपर में भी तेल लगा के दूसरे साइड से हम पलट के सेक लेंगे। इसी तरह हमें इसे उलट पलट कर अच्छा से इसे हरी चटनी के साथ खाएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि नई वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।